Hello and good morning everyone, welcome to Utkarsh classes. This is your class of current affairs analysis और इस एनालिसिस के लिए हम लोग यूज़ करते हैं the Hindu newspaper को। ध्यान रहे, the Hindu में भी हम लोग दिल्ली एडिशन को यूज़ करते हैं और उसका कोई खास कारण नहीं है। मेन कारण ये कि मैं जब लॉग इन करता हूँ तो दिल्ली एडिशन सबसे पहले दिखाई देता है और तो कोई खास कारण है नहीं। और सिटी वाली और रीजनल न्यूज़ जो है वैसे भी हम लोग कवर करते नहीं है बिल्कुल भी। आज है हमारी डेट ट्वेंटी थर्ड नवंबर और टाइम है सुबह के 10 बजे का, टेन ए एम। हम लोग मिल चुके हैं, काफ़ी बच्चे आ भी चुके हैं। रूहान जी सबसे पहले good morning, very good morning. Sakshi ji, Chahat ji, Golden ji, Nitish ji, Gautam ji, Krishna ji, Tauqeer ji, Shubham ji, Swadesh ji, Khushboo ji, good morning, good morning. जय श्री कृष्णा। मैं बहुत अच्छा हूँ खुशबू जी, बाकी सारे बच्चों मैं बहुत अच्छा हूँ, आप लोग भी आई हो बहुत अच्छे होंगे। मेराज जी, मेराज जी काफ़ी टाइम बाद आए बच्चे आप। चलिए स्टार्ट कैसे करते हैं हम लोग सेशन अपना ब्रेन बूस्टर से। क्या कह रहा है आज का हमारा ब्रेन बूस्टर? <clears throat> ब्रेन बूस्टर पूछ रहा है which edition of FIFA World Cup started in November 2022? बताइए भाई, फीफा वर्ल्ड कप का कौन सा एडिशन है? कौन सा एडिशन मतलब कौन सा नंबर का ये वर्ल्ड कप है? आपको मैं बता दूं कि कतर के अंदर हो रहा है ये फीफा 2022। दो मजेदार चीजें अभी तक यहां पे हो चुकी है, दो मजेदार। कौन सी? सबसे पहले तो हमारा जो अर्जेंटीना है, अर्जेंटीना को आप मान लीजिए अगर क्रिकेट से मैं कंपेयर करूं फुटबॉल के अंदर, तो अर्जेंटीना जो है वो टॉप फोर में तो आ जाएगी। मतलब मान के चलिए कि कहीं ना कहीं ये इंग्लैंड या फिर इंडिया ऑस्ट्रेलिया के आसपास ये मतलब रहेगी। ट्वेंटी सेकेंड। शुभम जी, चाहत जी, खुशबू जी, गौतम जी, गोल्डन जी, कृष्णा जी, साक्षी जी, प्रियंका जी, बीटल जी, कतर में बहुत बढ़िया खुशबू जी, जूही जी ए, सब लोग ट्वेंटी सेकंड बता रहे हैं। Twenty second is the correct answer. हाँ, तो मैं कहां पे था कि सऊदी अरेबिया ने, सऊदी अरेबिया ने, सऊदी अरेबिया ने किसे हरा दिया? अर्जेंटीना को, अर्जेंटीना को हरा दिया। ठीक है, ये जीत गए, ये हार गए। बहुत बड़ी चीज है। बहुत बड़ी चीज क्यों है कि देखिए सऊदी अरेबिया जो है वो टॉप 50 के अंदर, मतलब कौन सी रैंक है मुझे नहीं पता, पर वो टॉप 50 के अंदर ही कहीं या 50 के आसपास ही कहीं लिंगर कर रही है, उसके आसपास ही है। इतनी कमजोर टीम ने अर्जेंटीना जैसी मजबूत टीम को, भाई साहब इसमें मेसी खेलता है, अर्जेंटीना में मेसी खेलता है, तो इसको क्या कहते हैं, हरा दिया। तो ये एक न्यूज हो गई। दूसरा, अभी इंडिया में बवाल चल रहा है। क्या बवाल चल रहा है कि कतर जो फीफा हो रहा है इसे बाइकआउट करो। ये वाला फीफा भी, कतर फीफा भी बाइकआउट करने की बात आ रही है। इसके दो रीजन है। क्या क्या रीजन है? इसके अंदर स्लेवरी जो है, उस टाइप का सा काम लिया गया है। करीब करीब आठ नौ साल के अंदर पूरे वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज कराने के लिए जो स्टेडियम बने हैं, जो जगह बनी है, वहां पे माना जा रहा है कि छह हजार के करीब लोग जो हैं वो मर गए। कारण क्या बताया गया कि कंडीशन काम करने की बहुत खराब थी और उसमें सबसे ज्यादा ढाई हजार के करीब जो थे वो इंडियंस थे, वो था। और दूसरा क्या कहते हैं, आपको पता होगा, एक हमारे पीस टीवी है, अब तो नहीं है, बैन हो गया है, उसके जो फाउंडर हैं उनको बुला लिया, हाँ उनको बुला लिया, तो फिर वहां पे भी एक भयानक क्या कहते हैं जंग छिड़ गई, ट्विटर पे वॉर छिड़ गई कि उन्हें कैसे बुला लिया। तो इसलिए क्या कहते हैं थोड़ा सा ये न्यूज़ में काफ़ी, अपने गेम के अलावा भी काफ़ी न्यूज़ में बना हुआ है। होती है क्या, क्या पूछ रहे हैं बच्चे, एक बार ऊपर करेंगे कमेंट। अर्जेंटीना, बहुत बढ़िया। हाँ सर, ये क्लास डेली यूट्यूब पे लाइव होती है क्या? बिल्कुल, डेली यूट्यूब पे दस बजे लाइव होती है। Good morning Juhi ji. Argentina, Qatar में प्रॉब्लम भी चल रही है सर। हाँ जी चल रही है। <clears throat> शॉर्ट ड्रेसेस, ड्रिंक पर, अल्कोहल पर बैन कर दिया है, बहुत बढ़िया। Arun ji good morning. EWS quota new news क्या है? अभी तो नई न्यूज़ कुछ नहीं है, उसके ऊपर यही की वैलिडिटी जो है वो अपहेल्ड कर दी गई है। सत्यम जी सर, इंग्लिश में सिर्फ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करना होगा? हाँ जी, CLAT के लिए सिर्फ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करना होगा, पर अगर आप ध्यान दें तो उसके अंदर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के साथ में आपके वोकेब के रिलेटेड भी क्वेश्चन, वोकेब हुआ या फिर इडियम्स एंड फ्रेजेस हुए, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आते हैं। ठीक है, चलिए काफी टाइम दे दिया ब्रेन बूस्टर को, आ, लगभग सारे बच्चे जुड़ भी चुके हैं। गुड मॉर्निंग दिव्या जी, शशिकांत जी। इंडिया भी कतर वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट कर रहा है क्या? ना जी ना, अभी कहाँ। चलिए नेक्स्ट देखिए, हमारा जो फ्रंट पेज है वो ऐसा दिखता है। सबसे पहली न्यूज जो है इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट है और फ्रंट पेज पे फिर भी इसे हाईलाइट नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि इसके अंदर एक बहुत ही एक ओरल रिमार्क जो है जस्टिस के एम जोसेफ का, जस्टिस के एम जोसेफ का एक ओरल रिमार्क जो है वो यहां पे साइट किया गया। क्या कहा गया है कि दो हज़ार चार के बाद से, वैसे मैं आपको बता दूं एक सीईसी होता है, क्या होता है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर। इसका टेन्योर कितना होता है? इसका टेन्योर होता है सिक्स इयर्स, सिक्स इयर्स या फिर सिक्सटी फाइव की एज तक, जो भी पहले हो जाए। अगर छह साल पहले हो गया तो छह साल, वरना सिक्सटी फाइव की एज पे रिटायर कर दिया जाएगा, सुपर एनुएशन हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे जो जस्टिस जोसेफ हैं ये क्या कहते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो दो हज़ार चार से ये काफी देखने को मिल रहा है, दो हज़ार चार से ये देखने को मिल रहा है कि कुछ सौ दिन, फ्यू हंड्रेड डेज, मतलब एक साल भी पूरा जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपना काम नहीं कर पाते हैं और फिर शॉर्ट टर्म के लिए उन्हें अपॉइंट किया जाता है, शॉर्ट टर्म के लिए अपॉइंट किया जाता है। तो यहां पे इन्होंने एक ओरल रिमार्क ये भी दिया, ये बोला कि जहां नाइनटीन फिफ्टीज के अंदर आठ साल के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर हुआ करते थे, वहां पे अब देखा जा रहा है कि कुछ 100 150 दिन 200 दिन काम करते हैं और इलेक्शन कमिश्नर रिटायर हो जाते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर रिटायर हो जाते हैं उनके एज को देख के। तो यहां पे कहा गया है कि बर्थ डेट को देख के, बर्थ डेट को देख के अपॉइंटमेंट किया जा रहा है, ठीक है। चलिए, तो यही क्या कहते हैं, एक ओरल रिमार्क है, इसलिए हम लोगों ने इसे लिया नहीं है। बाकी सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड है तो आपकी रीडिंग के लिए तो बहुत अच्छा है, आपको पढ़ना तो चाहिए ही, ठीक है। बाकी एज सच कुछ यहां पे निकल के नहीं आ रहा है, इसलिए मैंने हाईलाइट नहीं किया है, ठीक है। यहां पे देखिए, यहां क्या कह रहा है, India Australia trade pact set to open up opportunities Goyal. यहां पे क्या है, ये पीयूष गोयल साहब हैं, ठीक है, हमारे जो कॉमर्स मिनिस्ट्री है, कॉमर्स एंड इंडस्ट्रियल मिनिस्ट्री है, उसके मिनिस्टर हैं, और इन्होंने क्या कहा है कि ऑस्ट्रेलियन जो पार्लियामेंट है, ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट ने इंडिया के साथ में ट्रेड पैक्ट जो है उसको मंजूरी दे दी है। ट्रेड पैक्ट देने से क्या होता, ट्रेड पैक्ट को मंजूरी देने से क्या होता है, जॉब्स बढ़ती है, जॉब्स बढ़ेगी, इंडिया में इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, ठीक है, पार्टनरशिप अच्छी होगी, पार्टनरशिप अच्छी होगी दोनों देशों के बीच में, बायलैटरल हमारी जो पार्टनरशिप है वो बहुत अच्छी होगी। प्लस एक और चीज है, हम लोग क्वाड के भी मेंबर हैं, हम लोग क्या हैं, क्वाड के भी मेंबर हैं। तो यहां पे ये बताया गया है कि एंटोनियो अल्बनीज जो है, जो कि मतलब ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये जो पास करवाया ये बहुत अच्छा है और हमारे लिए एक तरह से देखिए तो फायदा ही देके जाएगा, क्योंकि अगर मान लीजिए कि दूसरी कंट्री आती है और वो हमारे यहाँ पे आके इन्वेस्ट करती है तो फायदा ही है। और ये न्यूज़ कुछ टाइम से थी भी चर्चा में कि हाँ ठीक है ऑस्ट्रेलिया करने वाला है, यूके और यूएस के साथ में हम लोग अभी भी ट्राई कर रहे हैं कि हमारा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो साइन हो जाए। अगर वो साइन हो जाता है तो हमें फिर से फायदा होगा। हम लोगों ने यूके और ऑस्ट्रेलिया के ट्रेड पैक्ट के बारे में भी पढ़ा था। यूके ने क्या कहा था कि जब हमने ऑस्ट्रेलिया से ट्रेड पैक्ट किया ना तो ऑस्ट्रेलिया को ज्यादा फायदा हो रहा था, हमें कम फायदा हो रहा था। तो इसलिए हम लोग इंडिया के साथ में समझ बूझ के ट्रेड पैक्ट बनाएंगे, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करेंगे, ठीक है। चलिए, 6 ईयर सबने सही आंसर दिया, बहुत बढ़िया बच्चों। आदर्श जी सर, न्यूज़पेपर से Current Affairs के नोट्स इनफ है या CLAT के जीके सेक्शन के लिए? हाँ जी, न्यूज़पेपर कवर करते हैं तो मोर देन इनफ है। इनफैक्ट न्यूज़पेपर बहुत अच्छे से करते हैं ना, तब तो यूपीएससी के Current Affairs भी काफी हैं, इनफ है। चलिए, हेलो मानसी जी, आशीष जी नमस्ते, Swadesh ji in industrial and commerce sector, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पीयूष गोयल जी के बारे में बता रहे हैं आप। सर CLAT के लिए इंपॉर्टेंट न्यूज का क्या सोचा आपने? बिल्कुल मैंने सोचा है, बिल्कुल सोचा है। हम लोग किसी छुट्टी वाले दिन ये सब, ये लंबा डिस्कशन है, उस टाइम कर सकते हैं। Aditya ji good morning. Previous government, previous government के साथ भी हुआ था, यहां पे भी, यहां पे किसका, स्कॉट मॉरिसन का भी नाम आया है कि पिछले जो गवर्नमेंट थी, ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट थी, उन्होंने भी साइन किया था और इन्होंने भी इसे अब अपनी पार्लियामेंट के अंदर मंजूरी दे दी है। बिल्कुल सही बताया बच्चे।
Swadesh ji, Shiv ji, good morning. Next हम लोग अपने नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। अगला आर्टिकल हमारा क्या कह रहा है? Tamil Nadu gets its first biodiversity heritage site. Tamil Nadu को मिला है पहला बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट। दो यहां पे नाम है, दो नाम है, कौन कौन से? तो पहला नाम है हमारा अरित्तापट्टी। क्या नाम है? अरित्तापट्टी, नाम याद रखना है बच्चों। और दूसरा है मीनाक्षीपुरम, दूसरा है मीनाक्षीपुरम। इन दो जगहों को क्या बनाया गया है? बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट। ठीक है, बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट बनाने से क्या फायदा होता है? इन्हें थोड़ा सा प्रोटेक्शन मिलता है, इन्हें थोड़ा सा प्रोटेक्शन मिलता है कि बाकी लोगों से प्रोटेक्ट करके रखें, यहां पे गंदगी ना फैलाएं, यहां पे गंदगी ना फैलाई जाए, ताकि, ताकि क्या हो, बढ़िया से क्या कहते हैं, यहाँ पे जो स्पीशीज वगैरह रहती हैं, यहाँ पे जो फ्लोरा एंड फौना है वो यहाँ पे अच्छे से फल फूल सके। ये कहाँ पे है? मदुरई में, मदुरई। और यहाँ पे स्टेट का नाम तो बता ही दिया गया है, तमिलनाडु। और मदुरई वैसे भी तमिलनाडु में है, तमिलनाडु। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। बताया गया है कि अरितापट्टी के अंदर 139.63 हेक्टेयर्स, अरितापट्टी में 139.63 हेक्टेयर्स लैंड है। और मदुरई के अंदर कित-, सॉरी, ये क्या कहते हैं, मीनाक्षीपुरम के अंदर कितना है? 53.58 हेक्टेयर्स ये लैंड है, इसको बनाया गया है। और बाकी मदुरई ईस्ट तालुक में है, कौन किस तालुक में है ये हमें ज्यादा पढ़ना नहीं है। सर थोड़ा लाउड बोलेंगे प्लीज, बहुत शोर है यहाँ। अरे बच्चे बहुत लाउड बोल रहा हूँ, एक बार थोड़ा एक ऑप्शन है साउंड बढ़ाने का, वो हो सकता है तो देखिएगा बच्चे, बाकी मैं कोशिश करता हूँ। ठीक है, चलिए, तो इसे हेरिटेज साइट बनाया गया है। अब यहाँ पे क्या-क्या बताया गया है कि 250 से ज्यादा स्पीशीज ऑफ बर्ड है, 250 से ज्यादा स्पीशीज ऑफ बर्ड्स जो है वो यहाँ पे पाई जाती है, जिसके अंदर इंपॉर्टेंट कौन कौन से, थ्री इंपॉर्टेंट रैप्टर्स हैं, कौन कौन से? लैगर फाल्कन, लैगर फाल्कन, उसके अलावा शाहीन फाल्कन, शाहीन फाल्कन, और उसके अलावा, अ, बोनेलीज ईगल, बोनेलीज ईगल। और बाकी जो हम लोगों ने स्लैंडर लॉरिस वगैरह पढ़ा था ना, एक अलग से हम लोगों ने आर्टिकल देखा था, स्लैंडर लॉरिस सेंचुरी जो बनाई गई थी, तो स्लैंडर लॉरिस भी यहाँ पे पाए जाते हैं। तो यहाँ पे काफी सारे, काफी सारी चीजें जो हैं, प्लस ये ती-, अ, चारों ओर पहाड़ों से घिरा हुआ है, तो यहाँ पे करीब करीब 72 लेक्स हैं, 72 लेक्स हैं, 200 नेचुरल स्प्रिंग्स हैं, नेचुरल स्प्रिंग्स हैं, काफी सारी चीजें हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जगह है। तो इसको क्या बना दिया गया है, इतनी सारी चीजें होने के बाद में इसे क्या बना दिया गया है, बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट। ये हेरिटेज है हमारी, बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज है, ठीक है, इसलिए बना दिया गया है यहाँ पे। और यहाँ पे जैन बेड्स हैं, तमिल ब्राह्मी इंस्क्रिप्शंस हैं, हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस भी इसकी काफी ज्यादा अच्छी है। जो पांड्यन रीजन, अ, किंग्स थे इस रेन के अंदर, तो उन लोगों ने भी काफी कुछ बनाया था, ये सब जैन बेड्स वगैरह और ये सब, अ, स्क्रिप्ट है, ब्राह्मी, तमिल ब्राह्मी स्क्रिप्ट है, तो काफी कुछ बनाया था यहाँ पे। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट हो जाती है, अगर इंपॉर्टेंट हो जाती है तो ये हमारे लिए भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रेंडर करने वाला आर्टिकल बन जाता है, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज का मतलब, हेरिटेज मतलब क्या होता है, हमारा अपना हेरिटेज होता है ना, जैसे हमारे किले हैं, हमारा, आ, कोई फोर्ट वगैरह है या फिर कोई जगह है, वो क्या होती है, हेरिटेज होती है। डोम्स वगैरह बने हुए हैं, पैलेसेस बने हुए हैं, ये सब हेरिटेज है। वैसे ही बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज का मतलब हमारी अपनी सत्ता है, हमारा अपना हेरिटेज है, जहां पे बायोडाइवर्सिटी जो है वो बहुत अच्छे से फल फूल रही है। तो इस जगह पे क्या है, बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा रिच है, ठीक है, जो प्राकृतिक संपदा है वो बहुत ज्यादा रिच है, बहुत ज्यादा बढ़िया है, तो इसे प्रोटेक्ट करना जरूरी है। तो इसलिए प्रोटेक्ट करने के लिए इसको एक स्टेटस दिया गया है। क्या स्टेटस दिया गया है, बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज, ठीक है, विरासत, बहुत बढ़िया, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। अगला हमारा आर्टिकल क्या कह रहा है, अगला आर्टिकल कह रहा है Rajnath proposes role for women in UN peace keeping. Rajnath Singh कौन है, हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, इन्होंने प्रपोज किया है यूएन पीस कीपिंग के अंदर विमेन का भी रोल होना चाहिए। मैंने आपको क्या बताया था, जब भी कोई स्टेटमेंट आता है, कोई आदमी कुछ कहता है, तो आपको सबसे पहले पूछना है कि इन्होंने क्यों कहा और कहां पे कहा, ठीक है, और क्या कहा वो तो हमें पढ़ना ही है। क्यों कहा, कहां पे कहा, कोई इवेंट हो रहा था क्या, क्या घर पे बैठे बैठे बेड पे बैठे बैठे बोल दिया क्या, क्यों कहा, कहां पे कहा और क्या कहा, वो तो हमें ऑब्वियसली पढ़ना ही है, ठीक है। तो इसलिए राजनाथ सिंह जी ने प्रपोज किया है कि यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस के अंदर, जिसे ब्लू हेलमेट भी कहा जाता है, वहां पे विमेन का भी रोल होना चाहिए। सबसे पहले कहां पे कहा, प्लेस, तो इंडिया आसियान समिट हो रही है, India ASEAN association of South East Asian nation, हमारे जो है थर्टी इयर्स, थर्टी इयर्स जो है हमारे रिश्ते के कंप्लीट हो रहे हैं। और इंडिया आसियान को जब भी हम लोग बात करते हैं हमें एक्ट ईस्ट पॉलिसी याद आनी चाहिए। हमें क्या याद आनी चाहिए? Act East policy. Act East policy मतलब जो हमारे इंडिया के ईस्ट में जो देश हैं, छोटे-छोटे काफी सारे देश हैं, उनके साथ में ट्रेड करके, उनके साथ में बिग ब्रदर का रोल अगर हम लोग निभाते हैं तो हमें फायदा होगा, उनके साथ ट्रेड अच्छा होगा, उनके साथ म्यूचुअल कॉपरेशन अच्छा होगा। 1992 में आसियान जो बना था, साउथ ईस्ट एशियन नेशन का जो ग्रुप बना था, एसोसिएशन बना था, उसके अंदर इंडिया नहीं था, पर इंडिया ने भी पार्टिसिपेट करना चालू किया 1992 में। आज के टाइम 2022 में हमें 30 साल हो चुके हैं। तो यहां पे ये जब समिट में गए तो वहां पे इंडिया आसियान जो डिफेंस रिलेशन है, इसका जो डिफेंस रिलेशन है, वहां पे हमारे डिफेंस मिनिस्टर गए और उन्होंने वहां पे जाके ये सब कहा। ठीक है, अब वहां जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया आसियान रिलेशन के बारे में बात करेंगे, डिफेंस टाइज के बारे में बात करेंगे, मैरीटाइम सिक्योरिटी के बारे में बात करेंगे। और यहां पे क्या बात की गई है, यहां पे जो कोस्ट, अ, कोस्टल जो हमारे एरियाज हैं वहां पे जो प्लास्टिक, ओशन के अंदर प्लास्टिक को लेके पॉल्यूशन है, उसके बारे में भी बात की गई है। इन्होंने क्या कहा राजनाथ सिंह जी ने, इन्होंने कहा कि हमारे यहां जो एनसीसी है, नेशनल कैडेट कॉर्प्स है, यहां पे यंग, यंग लोग रहते हैं, बच्चे ही रहते हैं। एनसीसी के अंदर group C certificate, group B certificate मिलता है, है कि नहीं? तो एनसीसी के अंदर जो बच्चे हैं ये कोस्टल क्लीनिंग, कोस्टल क्लीनिंग के अंदर क्लीनिंग जिसके अंदर प्लास्टिक वेस्ट जो है, प्लास्टिक वेस्ट जो है उसे क्लीन करने का काम कर रहे हैं। इन्होंने राजनाथ सिंह जी ने कहा कि बाकी आसियान कंट्रीज को भी ऐसे यंग लोगों को साथ में लेना चाहिए ताकि उनके अंदर एक स्पिरिट भी डेवलप हो, प्लस हमारे कोस्टल एरियाज जो हैं, हमारे जो मैरीटाइम, अ, जो ओशंस हैं, हमारी जो मैरीटाइम टेरिटरीज हैं वो एकदम क्लीन रहे, बहुत बढ़िया यहां पे रहे, ये बात कही है। और प्लस इन्होंने यूएन पीस कीपिंग में वुमेन का एंगेजमेंट होना चाहिए, वो तो यहां पे कहा ही है। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। और तो कुछ यहां पे बताया नहीं गया है। हाँ, बस ये सिंपल है, मिलिट्री एविएशन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, साइबर टेक्नोलॉजी है, इनके साथ भी का, काम करेंगे। कब बात हुई थी ये? जब यूएस के लॉयड ऑस्टिन से हम लोग मिले थे, डिफेंस सेक्रेटरी है वहां पे, उनसे हम लोग मिले थे, तब यहां पे बातचीत हुई थी। और तो कुछ यहां पे कहा नहीं जा रहा, बस ये याद रखना है थर्टीएथ एनिवर्सरी है, थर्टीएथ एनिवर्सरी है, तो इसलिए क्या कहते हैं, अ, इंडिया आसियान भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, चलिए। हाँ सर, आप लिखने के बाद साइड हो जाया करो स्क्रीनशॉट लेने के लिए। पीडीएफ मिलता है बच्चों, पीडीएफ मिलता है, प्रॉपर पीडीएफ मिलता है, एकदम, अ, घबराने की जरूरत नहीं है। अशोक जी गुड मॉर्निंग। जूनी जी ने तलवार भेजी है, बहुत बढ़िया।
चलिए, वैसे एक बार मैं साइड हो जाता हूं, एक बार 4K में भी दिखा दीजिए भाई, एक बार आप 4K में देख लीजिए, बढ़िया से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर उसके बाद में हम लोग अपना अगला आर्टिकल करते हैं। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल, अगला आर्टिकल हमारा, अगला आर्टिकल हमारा क्या कह रहा है कि 300 मिलिटेंट्स एक्टिव है जम्मू कश्मीर के अंदर और 160 मिलिटेंट्स जो है वो वेट कर रहे हैं बॉर्डर के उस साइड, आर्मी ने कहा है। ठीक है, क्या कहा गया है यहां पे? यह कहा गया है कि डबल डिजिट के अंदर पिछले कुछ सालों से जो ऑपरेशंस हो रहे हैं उसके अंदर मिलिटेंट्स को डबल डिजिट के अंदर ला दिया गया है, मतलब काफी कम कर दिया गया है। और अभी के टाइम में यह है, अभी के टाइम में क्या बताया जा रहा है कि करीब करीब 300 मिलिटेंट्स जो है वो जम्मू कश्मीर के रजौरी पुंछ इलाके में 82 फॉरेन मिलिटेंट्स, मिलिटेंट्स और 53, 53 लोकल मिलिटेंट्स भी यहां पे मौजूद है। जो सिक्योरिटी सिनेरियो है वो काफी चेंज हुआ है 5 अगस्त 2019 के बाद। 5 अगस्त 2019 को क्या हुआ था, जो आर्टिकल 370 है, आर्टिकल 370 है, इसे क्या कर दिया गया था, रिमूव कर दिया गया था। अब आप मुझसे ये नहीं पूछेंगे कि सर ये आर्टिकल कहां पे था। आर्टिकल जब भी आता है तब हम कहां पे बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं। कहां की बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं। जो भी हमारे एक्ट्स वगैरह हैं या फिर कोड्स वगैरह हैं उनके अंदर सेक्शन वर्ड को यूज किया जाता है। आर्टिकल जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में है, जीवन भर याद रखना है, बहुत ही बेसिक इंफॉर्मेशन है। आगे जाके आप बड़े-बड़े लॉयर और जज बनने वाले हैं, ये बेसिक सी चीज है, आपको पता होनी चाहिए। तो आर्टिकल 370 को रिमूव किया गया था। आर्टिकल 370 में क्या था, स्पेशल स्टेटस दिया गया था, स्पेशल स्टेटस दिया गया था to the state of, to the state of Jammu and Kashmir, ठीक है। और उसके बाद में जम्मू कश्मीर को बांट के जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख, और लद्दाख नाम की, यहां पे मैंने वर्ड स्टेट यूज किया है, ठीक है। तो यहां पे इन दोनों को क्या बना दिया गया, यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, यूनियन टेरिटरी। और ये जो यूनियन टेरिटरी है ये है विद स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, मतलब यहां पे चुनाव होंगे, जम्मू कश्मीर में चुनाव होंगे। अभी रिसेंटली ही आपने देखा होगा डीलिमिटेशन पैनल जो है, डीलिमिटेशन पैनल जो है लास्ट ईयर से काफी न्यूज में थी। डीलिमिटेशन क्या होता है, जहां जहां चुनाव होने वाले हैं उनकी टेरिटरीज को बनाना कि अच्छा ठीक है ये एरिया कौन सा होगा, यहां पे ये ये गांव आएंगे, ये एरिया कौन सा होगा, यहां पे ये गांव आएंगे, ये कस्बा आएगा, ठीक है। तो वो डीलिमिटेशन स्पेशल स्टेटस क्यों दिया गया था, बहुत हिस्ट्री में जाना पड़ेगा बच्चे। पार्टीशन के टाइम में जम्मू कश्मीर को लेके विवाद हो गया था, राजा हरि सिंह थे, राजा हरि सिंह जी ने लास्ट में जाते जाते ट्रीटी ऑफ एक्सेशन इंडिया के साथ में साइन किया और इंडियन फोर्सेस ने जाके जो कबाली वहां से पाकिस्तान की तरफ से आ रहे थे, पाकिस्तानी आर्मी और कबाली जो साथ में थे, वो लोग जो एनेक्स करने के लिए आ रहे थे उन्हें रोक दिया गया और जम्मू कश्मीर से पीछे धकेल दिया गया। तो अब एक साइड हो गया पीओके और एक साइड हो गया इंडिया।
बहुत है, मतलब इसको लंबा चलेगा ये। चलिए पीडीएफ कहां मिलता है, चलिए पीडीएफ का मैं वापस बता देता हूं। पीडीएफ जो है उत्कर्ष CLAT classes, ये टेलीग्राम पे है। कहां पे है? ये टेलीग्राम पे है। ये एक ग्रुप भी है और एक चैनल भी है। क्या है? चैनल भी है। इन दोनों को ज्वाइन करिए। ग्रुप पे आप डिस्कशन भी कर सकते हैं। ग्रुप पे क्या कर सकते हैं? डिस्कशन भी कर सकते हैं। सर्च करिए टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे नहीं है। काफी बार कॉल आ जाता है कि सर ने बोला था कि ग्रुप है, हमें भी उसमें ज्वाइन करिए, तो व्हाट्सएप पे नहीं है, आपको ज्वाइन हम नहीं करेंगे, आप जाके सर्च करके खुद से ज्वाइन कर सकते हैं। एग्रीमेंट, हाँ वही क्या कहते हैं, ट्रीटी ऑफ एक्सेशन कहते हैं उसे, कि हाँ ठीक है, इंडिया और पाकिस्तान में से चुनना हो तो मैं इंडिया को चुनता हूं और इंडिया के साथ में एनेक्स हो जाता हूं। ठीक है, चलिए next, foreign secretary meets Myanmar military leaders, no talks on state of democracy. क्या कह रहा है? No talks on state of democracy. यहां पे देखिए फेब 2021 के अंदर, करीब करीब डेढ़ साल, अब तो दो साल होने वाले हैं, क्या हुआ था? मिलिट्री कू हुआ था, मिलिट्री कू, ठीक है, मिलिट्री कू हुआ था। जो डेमोक्रेटिक वहां पे गवर्नमेंट थी, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी, कहा कि म्यांमार की बात कर रहे हैं हम लोग, उसे ओवरथ्रो कर दिया गया, उसे थ्रो कर दिया गया, और फिर वहां पे मिलिट्री जनता जो है, मिलिट्री जनता, ये वर्ड आपको काफी सुनने को मिलेगा, इसने अपना शासन चालू कर दिया। तो करीब करीब डेढ़ साल से वहां पे मिलिट्री राज कर रही है। तो इंडिया की तरफ से फॉरेन सेक्रेटरी गए कौन? क्वात्रा साहब। इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी का नाम अब तक याद हो जाना चाहिए, बहुत बार आर्टिकल के अंदर हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी हैं कौन? विनय, विनय क्वात्रा, ठीक है, विनय क्वात्रा। तो इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी वहां पे गए और वहां पे जाके उन्होंने डेमोक्रेसी से रिलेटेड कोई बात नहीं की, कुछ नहीं कहा कि आप मिलिट्री को क्यों कर रहे हैं, वहां के जो डेमोक्रेटिक लीडर हैं उन्हें जेल में क्यों डाल रखा है। अच्छा हाँ, थ्रो करने के साथ में जो लीडर्स थे, नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट के जो भी लीडर्स थे, तो लीडर्स को यहां पे क्या किया गया? डिटेन कर लिया गया, डिटेन कर लिया गया मतलब जेल में डाल दिया गया, ठीक है। इसके अंदर आंग सान सू की, इनको भी जेल में डाल दिया गया, जो कि वहां की लीडर थी, ठीक है। क्या यहां पे चार्जेस लगाए गए? मिलिट्री जनता बोलती है कि जो इलेक्शन हुए हैं, क्या चार्जेस हैं कि जो इलेक्शन हुए हैं वो प्रॉपर नहीं है, इलेक्शन ठीक नहीं है, और इलेक्शन से उनके कॉन्स्टिट्यूशन में जो चेंजेस किए जा रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में जो चेंजेस हैं, अमेंडमेंट्स हैं, करने को प्रपोज किया जा रहा है, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है।
वो क्या है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ठीक है। इसके ऊपर भी बहुत लंबी हिस्ट्री है। क्या है कि एक बार मिलिट्री कू पहले भी हुआ था, फिर उसके बाद में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आ रही थी, तो वहां पे मिलिट्री ने क्या कहा कि हमारे भी करीब 30-40% लोग जो है, जो सीट्स है वो रिजर्व रहेगी आर्मी के लिए। अब जो है आंग सान सू की जो है आर्मी वाली जो, अ, रिजर्वेशन है उसे खत्म करना चाह रही थी, तो इतने में ही क्या हो गया, इतने में ही ओवरथ्रो कर दिया गया उन्हें। ये शॉर्ट में मैंने आपको बता दिया है। बाकी विनय क्वात्रा गए, इन्होंने बात आखिर की किस पे, किस पे बात नहीं की वो तो हेडिंग में बता दिया, डेमोक्रेसी से रिलेटेड बात नहीं की, तो आखिर बात की किसमें? तो आपको पता होगा, अगर ये इंडिया है, ये इंडिया है, यहां पे श्रीलंका है, तो यहां पे ना कुछ ऐसा इंडिया है, यहां पे बांग्लादेश है और यहां पे म्यांमार है, आपको पता होगा, ठीक है। ड्राइंग मेरी बहुत अच्छी आप लोग जानते ही हैं। यहां म्यांमार है, तो नॉर्थ ईस्ट से, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया से म्यांमार डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। यहां पे इन्फिल्ट्रेशन की प्रॉब्लम है, यहां से लोग आ जाते हैं, यहां से स्मगलर्स आ जाते हैं। तो जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, इन्फिल्ट्रेशन है, क्या है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ट्रैफिकिंग है, इन्फिल्ट्रेशन है, ये सारी चीजें रुकनी चाहिए, ठीक है। क्रॉस बॉर्डर जो एग्रीमेंट है उसके अंदर ये सारी चीजें जो है ये रुकनी चाहिए, और ये सारी चीजें रुक जाएंगी तब हमारे लिए, सबके लिए अच्छा होगा, ठीक है। नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट, यहां पे ये जो लीडर थी ये किसकी थी, नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट, ठीक है। इनकी लीडर को जेल में डाल दिया गया है, आज के टाइम में ये जेल में, बहुत लंबी जेल में रहेंगी, जिस हिसाब से इनको, आ, सेंटेंस मिला है, जेल टर्म मिला है, बहुत लंबे टाइम तक ये जेल में रहने वाली हैं, ठीक है। चलिए, बार बार यही सारी चीजें लिखी गई है, इसमें कुछ नया नहीं है, ठीक है। चलिए, राम राम विवेक जी, अंजलि जी, काफी टाइम बाद बच्चे। रोहिंग्या, हाँ जी, आ, जो म्यांमार का ही रखाइन स्टेट है वहां से रोहिंग्या जो है वो इंडिया के अंदर आते हैं, ठीक है। विनय क्वात्रा, बहुत बढ़िया सर, अब बहुत डर लग रहा है, लगने दीजिए, डर को लगने दीजिए और उसके साथ में ही पढ़ाई करिए। इस टाइम तो डर लगता है, मेरा खुद का एग्जाम होगा तो डर लगेगा, हम भी अपने टाइम में डरे हैं। डर उसी को लगता है जो एग्जाम की तैयारी कर रहा है, जो बच्चे नहीं तैयारी कर रहे हैं उनको तो इस टाइम डर ही नहीं लग रहा होगा, तो ये बहुत अच्छी बात है। हाँ, नोबेल पीस प्राइज विनर है आंग सान सू की, अंजलि जी बिल्कुल, ये नोबेल पीस प्राइज विनर है, बहुत बढ़िया। गुड मॉर्निंग श्रेया जी। श्रुति जी, डर लगने दी। तमिलनाडु के लिए सेपरेट वीडियो बनाइए, तमिलनाडु Current Affairs के ऊपर अलग से तमिलनाडु को कुछ टारगेट करने की जरूरत नहीं है। एक बार साइड चलिए भाई, इसको भी फोर के में देख लीजिए आप, एक बार लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाकी वैसे पीडीएफ मिलती है आपके स्क्रीनशॉट से ज्यादा ही क्लियर मिलेगी, पर आप लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, ठीक है। चलिए, अच्छा हाँ, एक और चीज, म्यांमार का मैंने आपसे पूछा था ना, ये बड़ा अजीब होता है मेरे साथ में, जब भी मैं कोई क्वेश्चन पूछता हूं दो तीन दिन बाद वो न्यूज में आ जाता है। मैंने आपसे पूछा था म्यांमार की कैपिटल क्या है, यहां पे लिखी हुई आ गई नेपीटाओ, लिखी हुई आ भी गई। तो यहां पे नेपीटाओ अगर कोई पढ़े तो आपको पता रहना चाहिए कि ये म्यांमार की कैपिटल है, कोई टर्म नहीं है, कोई शब्द नहीं है, ठीक है। जैसे कि मुझे, हाँ जी नीतीश जी आपको भी लग रहा होगा, बिल्कुल लग रहा होगा, जितने लोग तैयारी कर रहे हैं उनको लग रहा होगा। अब चलिए यहां पे ना आ, ये हमारा बहुत प्यारा सा एक, इसको क्या बोलें, मतलब एक तरह से ऑफिसर ही है ये, मतलब ठीक है पेट आपको दिख रहा होगा, आपको एक डॉग दिख रहा होगा, पर ये क्या है, ये एक आपका ऑफिसर रह चुका है डॉग स्क्वाड के अंदर। डॉग स्क्वाड कौन सी है इंडिया की? K nine, K nine dog squad, ठीक है। के नाइन डॉग स्क्वाड के अंदर था, इनका नाम था जोरबा। क्या नाम था? जोरबा। अब ये हमारे बीच में नहीं रहे। 2019 के अंदर, 2019 के अंदर ये रिटायर हो गए थे, रिटायर हो गए क्योंकि इनकी एज हो गई थी और करीब करीब 12 साल 15 साल इनकी एज होती है, तो बुढ़ापे के कारण जो एलिमेंट हुआ तो उसके कारण ये हमारे बीच में नहीं रहे काफी मतलब। और ये कहां पे? आसाम, काजीरंगा, आसाम के अंदर काजीरंगा है, काजीरंगा के अंदर अपनी ड्यूटी देते थे। काजीरंगा में क्या ड्यूटी देते थे? वहां जो पोचर्स होते थे, पोचर्स होते थे उन्हें पकड़वाते थे। अब आपके मन में आएगा सर पोचर्स क्या होता है, तो तीन चीजें मैं आपको बताऊंगा। एक होते हैं प्रीडेटर्स, एक होते हैं प्रीडेटर्स, ठीक है। प्रीडेटर्स कौन होते हैं? जैसे कि लॉयन हुआ, लॉयन हुआ, टाइगर हुआ, ये सब क्या है? प्रीडेटर हैं, ये सब शिकारी हैं। ये प्रीडेटर जो है ये थोड़ा सम्मान से इस वर्ड को यूज किया जाता है। सम्मान से क्यों? क्योंकि ये शिकारी हैं, ये फूड चेन के अंदर ऊपर आते हैं, तो ये प्रीडेटर है। दूसरा एक नॉर्मल वर्ड है हंटर। हंटर मतलब जो शिकार करते हैं। दूसरा होता है हंटर मतलब जो शिकार करते हैं, ये शिकारी होते हैं। वैसे शिकारी तो तीनों ही होते हैं, प्रीडेटर भी शिकारी होते हैं, और पोचर्स ऐसे शिकारी होते हैं जो इलीगल हंटिंग करते हैं। क्या करते हैं? इलीगल हंटिंग करते हैं, वो होते हैं पोचर्स। तो काजीरंगा के अंदर जो आपके गेंडे हैं उनके सींग का बहुत ज्यादा ट्रेड हुआ करता था, तो वहां पे पोचर्स वगैरह बहुत मिलते हैं, उनके हंटिंग करते थे। तो ये हमारा जोरबा जो है, जोरबा जो है ये हमें क्या करता था, हेल्प करता था, और करीब करीब 60 पोचर्स को आज तक ये पकड़वा चुके हैं, ठीक है। चलिए, इन्हें बहुत सम्मान से बरी किया गया और सारी चीजें यहां पे बताई गई है। 2012 से ये काम कर रहे थे। कब से काम कर रहे थे? 2012 से ये काम कर रहे थे। और अगर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इनका नाम खास करके इंपॉर्टेंट होगा जोरबा। इससे पहले इस साल हम लोगों ने जूम नाम के एक कैनाइन को भी देखा था कि वो रिटायर हो गए हैं, काफी इज्जत से उन्हें रिटायर किया गया। तो जूम और जोरबा के बारे में अगर आप चाहें तो एक बार पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए सत्यम जी, काजीरंगा नेशनल पार्क, बिल्कुल बहुत बढ़िया sir. I am a 24 student, ये क्लास मेरे लिए भी है। हाँ जी बिल्कुल अटेंड करिए आप। सर आप एडिटोरियल क्यों नहीं करवाते हैं? काफी बार बता चुका हूं बच्चों, एडिटोरियल इसलिए नहीं करवाते हैं क्योंकि उसकी न्यूज जो है वो पहले से हम लोग कवर कर चुके हैं, तो उसको दो दो तीन तीन बार न्यूज को कवर करने से अच्छा है। और एडिटोरियल क्या है ना कि वो रीडिंग डिलाइट है, वैसे भी आपको पढ़ना है, आपका काम है, आपकी स्पीड अच्छी होगी, आपका कॉम्प्रिहेंशन अच्छा होगा, इसलिए एडिटोरियल नहीं करवाया जाता है। पर एडिटोरियल के अंदर भी अगर कुछ नया आता है तो उसे जरूर करवाया जाता है। टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट हुआ, एडिटोरियल हुआ, उसके अंदर अगर कुछ नया आया तो वो जरूर करवाया जाता है, उसे छोड़ा नहीं जाता है। पर न्यूज के अंदर हम लोग कवर कर चुके हैं, तो ये Current Affairs तक ही मैं इसे सीमित रखना चाहता हूं, फिर वो ज्यादा इंग्लिश की तरफ चला जाएगा। एडिटोरियल की हम लोग बात करें कि इस लाइन का क्या मीनिंग है, उस लाइन का क्या मीनिंग है, वो इंग्लिश की साइड में शिफ्ट हो जाएगा। काफी जगह मैंने देखा है एडिटोरियल भी देखा जाता है, लिया जाता है, वो अच्छा है, खराब नहीं है, बच्चों को तो अल्टीमेटली फायदा होगा। पर एक चीज आप समझिए, अगर एडिटोरियल मैंने समझा दिया या फिर एडिटोरियल किसी और ने समझा दिया, तो इससे आपकी कॉम्प्रिहेंसिव स्किल तो अच्छी होगी नहीं, है कि नहीं? मान लीजिए कि अगर आप कसरत कर रहे हैं और आप कोई अगर वेट उठा रहे हैं, अगर आधा वेट मैंने उठा लिया तो आपकी तो बॉडी बनेगी नहीं, वेट पूरा आपको ही उठाना पड़ेगा। कॉन्टेक्स्ट आपको समझ में आएगा क्योंकि न्यूज आपने पहले पढ़ रखी है, और चूंकि न्यूज पहले पढ़ रखी है तो आपसे ये बहुत ही इन, डिफरेंट नहीं रहेगा, इनडिफरेंट रहेगा आपका जो एडिटोरियल है, इसलिए उसे मैं नहीं करवाता हूं। पर मैं सजेस्ट करता हूं कि एडिटोरियल पढ़े बगैर तो सोना भी नहीं है, एडिटोरियल तो हर दिन पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। AMU BLLB की तैयारी कैसे होगी? सेम सेम तैयारी है जो आप अभी कर रहे हैं, यही सारे के सारे सब्जेक्ट हैं, बस यही है कि वहां पे एमसीक्यू बेस्ड ज्यादा हो जाएगा थोड़ा सा। CLAT को ही सारे जितने भी लॉ एंट्रेंस है मैक्सिमम जो है वो CLAT को, CLAT का जो भी मतलब तरीका है उसे फॉलो करते हैं, ठीक है। समझ नहीं आता है बार बार पढ़ने पर भी, तो आप एक बार ना ऐसा जैसे ग्रुप मैंने बताया तो वहां पे पूछ सकते हैं कि सर ये वाला एडिटोरियल समझ में नहीं आया, ये ये पार्ट समझ में नहीं आया। एडिटोरियल अगर समझा ही देंगे तो, क्योंकि एडिटोरियल याद करने वाली चीज नहीं है, ये सब चीजें क्या है, याद करने वाली है, इसमें आपको याद रहना चाहिए। एडिटोरियल याद करने वाली चीज नहीं है, एडिटोरियल पढ़ने वाली चीज है, समझने वाली चीज है, वो आपकी प्रैक्टिस के लिए ज्यादा अच्छा है, है कि नहीं? तो इसलिए आपके लिए वो छोड़ा गया है। हाँ, क्रिटिकल रीजनिंग में कैसे क्वेश्चन आते हैं डिस्कस करें प्लीज। आ, दो चीजें सजेस्ट करूंगा। सबसे पहले तो 2020, 21, 22 का सैंपल CLAT का पेपर देखें, और अभी तक 2-3 सैंपल पेपर आ गए हैं आपके CLAT के, वो भी एक बार जरूर देखें, आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है बच्चे। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला हमारा आर्टिकल क्या कह रहा है, आईएएफ मतलब Indian air force choppers undergoing overhaul in Russia. एकदम नया चकाचक करके अपना M I thirty five attack helicopter जो है हम लोग वापस मंगाएंगे। दो स्क्वाड्स जो हैं, दो स्क्वाड्रन्स जो है ये हम लोग भेजेंगे रशिया में। बोलेंगे कि हाँ भाई हमारा पास जो एम आई थर्टी फाइव है इसे नया चकाचक करके दो, ओवरहॉल करके दो। एक बार एक स्क्वाड्रन को, एक जो सेट है उसे चकाचक करने में, ओवरहॉल करने में सिक्स टू एट मंथ्स का टाइम लगता है। तो अभी कुछ हेलीकॉप्टर हमने भेज दिए, अटैक हेलीकॉप्टर हमने भेज दिए हैं, उसके बाद में दूसरा सेट भी हम लोग भेजेंगे। तो दो बैचेस के अंदर हम लोग भेजने वाले हैं, दो बैचेस के अंदर हम लोग भेजेंगे। और इससे पहले अभी हमारे पास ना बाईस अपाचे हेलीकॉप्टर है, अभी हमारे पास में बाईस अपाचे हेलीकॉप्टर है। तो इसके आने से पहले हमारे पास में एम आई ट्वेंटी फाइव भी था। एम आई ट्वेंटी फाइव को हमने क्या किया, धीरे धीरे खिसका दिया, पुराना हो गया। अब जब एक बार ओवरहॉलिंग हो जाएगी ना, एक बार ओवरहॉलिंग हो जाएगी, उसके बाद में छह साल तक, छह साल के लिए वापस से नया एकदम बढ़िया चकाचक हो जाएगा, सर्विसिंग हो जाएगी, एक तरह से ओवरहॉलिंग हो जाएगी। मतलब जैसे बाइक में कैसे इंजन का काम करवाते हैं तो एकदम स्मूथ हो जाती है, वैसे ही यहां पे बढ़िया हेलीकॉप्टर का इंजन का काम होने जा रहा है। ठीक है, चलिए एंटायर बैच जो है ये मिड, मिड 2023 में कंप्लीट हो जाएगा। तो बढ़िया अपने पास में काफी सारे हेलीकॉप्टर जो है आ जाएंगे। अभी भेजा हुआ है, वहां से तैयार होके आएंगे। तो ये यहां पे न्यूज आई है चकाचक। हाँ जी, ओवरहॉलिंग को अब क्या कहें, मेरे को नवीनीकरण तो काफी मतलब अजीब सा हो जाएगा। MHCET 2023 की एक्सपेक्टेड डेट हमेशा जून में होता है बच्चे, मई जून में होता है। आज से तीन चार साल पहले तक अप्रैल में होता था, पिछले तीन साल से देख रहा हूं कि मई जून में ही हो रहा है। तो अप्रैल से लेकर जून के बीच में हो जाएगा MHCET, और बाकी जैसे ही नोटिफिकेशन आता है हम आपके सामने लेके आएंगे। ठीक है, CLAT का सैंपल पेपर जो है ना वो आ, हम नहीं भेज सकते, इनफैक्ट प्रीवियस ईयर पेपर भी नहीं भेज सकते हैं, कॉपीराइट रिलेटेड इश्यूज आ जाते हैं। उत्कर्ष भी एक रजिस्टर्ड संस्था है, हालांकि कोई आदमी, कुछ बच्चे या फिर कुछ लोग बना लेते हैं ना अलग से, उनको तो फिर क्या कहते हैं आसानी रहती है, क्योंकि उनका टेलीग्राम चैनल बंद हो जाए तो दिक्कत नहीं है। हम लोग एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, कल को अगर कंसोर्टियम ऑफ CLAT हमारे ऊपर कॉपीराइट का केस डाल देगा तो उसे झेलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए हम लोग कॉपीराइट इशू की वजह से ऐसी कोई भी चीज़ अपने टेलीग्राम चैनल पे नहीं डालते हैं, वरना तो हम the Hindu newspaper भी डेली डाल देते। हम क्यों नहीं डालते हैं? इसीलिए नहीं डालते हैं। क्यों? क्योंकि ये किसी और की प्रॉपर्टी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, उसे हम लोग शेयर नहीं कर सकते। और किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे आपको सैंपल पेपर नहीं मिलेगा बच्चे। ठीक है सर, जितना आप न्यूज़पेपर से टॉपिक कराते हैं उसके अलावा तो कुछ नहीं, यही बहुत ज्यादा है, यही बहुत ज्यादा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं।
Ananda Bose to be sworn in as Bengal governor today. आज जो है आनंदा बोस जो है वो बंगाल के गवर्नर बनेंगे। आपको मैं बता दूं, सीवी आनंदा बोस के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था, 1985 बैच के आईएएस ऑफिसर थे, अब ये रिटायर हो गए, उसके बाद में अब ये गवर्नर बनेंगे। क्यों? क्योंकि जगदीप धनखड़ जो कि आज के हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं, वो पहले बंगाल के गवर्नर थे, वेस्ट बंगाल के गवर्नर थे। जब वो वाइस प्रेसिडेंट बन गए तो पोस्ट जो है वो खाली हो गई थी। ठीक है, चलिए, तो ये आज की न्यूज है। वन मार्क के लिए ये बहुत अच्छा मटेरियल है, वन मार्क न्यूज के लिए ये बहुत अच्छा मटेरियल है, इसे अच्छे से कवर करें। नेक्स्ट देखिए, India and the UAE hold talks on food security cooperation. India और यूएई ने फूड सिक्योरिटी कोऑपरेशन, कोऑपरेशन के ऊपर बात की। मैंने कल न्यूज कवर की थी, यूएई और इंडिया के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं ये मिले, मिलेंगे, ये यहां पे मिलेंगे। कल मैंने न्यूज कवर की और मैंने बताया था कल फिर वापस न्यूज आएगी। क्यों न्यूज आएगी? क्यों? क्योंकि मिलने के बाद कुछ काम तो करेंगे ना, बातचीत करेंगे, तो जो भी बातचीत करेंगे वो कल की न्यूज में आएगा और आज आ गया। ठीक है, चलिए अब यहां पे क्या बताया गया है, यहां पे यह बताया गया इंडिया यूएई जो है कहां से जुड़ा हुआ है, आई टू you to से ज्यादा जुड़ा हुआ है। आई टू you to क्या है, एक न्यू क्वाड है, न्यू क्वाड है। क्वाड का मतलब क्या होता है, जहां पे फोर कंट्रीज होती हैं, जहां पे चार कंट्रीज अपना एक ग्रुप बनाती हैं। तो इसकी चार कंट्रीज कौन सी है, आई टू के अंदर आ जाते हैं इंडिया एंड इजराइल। इजराइल भी न्यूज में रहेगा, क्यों? बेंजामिन नेतन्याहू जो है ये वापस से पीएम, ठीक है। और you to के अंदर कौन है, यूएई एंड यूएसए, ये है हमारे you to. तो ये आई टू you to नाम का एक नया क्वाड है, इसके अंदर म्यूचुअल कोऑपरेशन को लेके यहाँ पे काफी सारी बातें यहाँ पे होती रहती है। दोनों साइड जो है वो डिस्कस किया, energy sector, health care sector, defence sector, space sector, climate change और फिनटेक के ऊपर हम लोगों ने बात की। यहां पे, यहां पे एडीक्यू के बारे में भी बात हो रही है। एडीक्यू क्या है यहां पे बताया गया है। एडीक्यू, एडीक्यू क्या है, एक्टिव इन्वेस्टर है और sovereign wealth fund located Abu Dhabi में जो है वहां पे एक इन्वेस्टर है, ठीक है, एक्टिव इन्वेस्टर है। तो इनके साथ में भी हम लोगों ने जब अक्टूबर में विजिट हुई थी तो यहाँ के एडीक्यू के सीईओ से भी बात हुई थी। अब इंडिया में ये इन्वेस्ट करेंगे तो इंडिया को फायदा होगा। तो यही सारी चीजें बात हुई है, एग्रीकल्चर में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, सब चीज में बात करेंगे। किसी एमओयू के बारे में बात यहां पे नहीं हुई है, ठीक है। एक सेपा की बात हुई है। सेपा क्या है, हम लोगों ने देखा कि comprehensive economic partnership agreement, comprehensive Economic Partnership Agreement. इसके अंडर हम लोग इंडिया और यूएई जो है वो आपस में एक दूसरे के साथ में ट्रेड बढ़ाएंगे। और हमने देखा भी है कि क्या करीब 24% जो है वो इंपोर्ट बढ़ गया है। क्या बढ़ गया है? सॉरी, एक्सपोर्ट बढ़ गया है यूएई को पिछले एक साल में, और 38% जो है वो इंपोर्ट बढ़ गया है इंडिया और यूएई के बीच में। और हम लोग ये देख रहे हैं कि टोटल 28.4 बिलियन डॉलर का हमारा जो ट्रेड है, बायलैटरल ट्रेड है, ये बढ़ गया है। ठीक है, तो ये सारी चीजें, ये सारी न्यूज हमें इस आर्टिकल से मिलती है। और थोड़ा सा इसके ऊपर भी ध्यान दें, आई टू you to पे भी ध्यान दें। ठीक है, thank you Adarsh ji, thank you Hrithik ji, good morning. बच्चे लेट कैसे हो रहे हैं? चलिए नेक्स्ट देखिए, Putin unveils Russia's Arctic power with launch of nuclear ice breakers. Ice breaker क्या होते हैं आपको देखना होगा। सबसे पहले ना मैं आपको बता दूं, ये अगर रशिया है, ठीक है, ये अगर रशिया है, यहां पे कहीं यूक्रेन है, ये अगर रशिया है तो यहां पे आर्कटिक है। क्या है? आर्कटिक। नीचे जैसे अगर अंटार्कटिका है ना, ऊपर आर्कटिक है जो नॉर्थ पोल है, तो आर्कटिक यहां पे अगर ठंड होती है तो यहां पे भी ठंड होगी, तो ये आइस जम जाती है, यहां आइस जम जाती है। तो अगर किसी आदमी को यहां से यहां जाना होगा तो आइस जम जाती है, तो ठंड में तो जा नहीं सकता, तो ये आइस ब्रेकर्स काम में आते हैं, आइस ब्रेकर काम में आते हैं। और ये आइस ब्रेकर कैसे हैं? न्यूक्लियर पावर्ड है। क्या है? न्यूक्लियर पावर्ड है। अब न्यूक्लियर से आप ये मत समझिएगा कि जहां पे भी वर्ड न्यूक्लियर आ गया वो बम ही होगा। न्यूक्लियर पावर्ड का मतलब है कि इसको जो एनर्जी मिलती है, जैसे हम लोग पेट्रोल जलाते हैं ना, अगर वहीं पे हम लोग अपनी गाड़ी को न्यूक्लियर पावर से चलाने लगे तो न्यूक्लियर पावर्ड कार हो जाएगी, जो कि भविष्य है। आप मान के चलिए 2050 से 70 के बीच में न्यूक्लियर पावर कारें भी आ जाएंगी। ये बैटरी वैटरी सब खत्म होने वाली है। यहां पे एक ऑल टुगेदर नया जो, अ, सोलर एनर्जी और न्यूक्लियर पावर, दो जो एनर्जी है ना, ये सबसे ज्यादा यूज आने वाली है फ्यूचर के अंदर। जब आप लोग भी एकदम बूढ़े हो जाएंगे, मैं पता नहीं रहूंगा या नहीं रहूंगा, उस टाइम में आपको पत-, याद आएगी आज की क्लास की, हाँ सर ने बोला था सोलर एनर्जी और न्यूक्लियर पावर, दो चीजें जो हैं, solar, hydrogen and nuclear power, ये तीन चीजें जो हैं बहुत ज्यादा यूज में आने वाली है। चलिए, तो न्यूक्लियर पावर्ड है। अब इसका फायदा क्या है कि ये 12 महीने, 12 मंथ लगातार, 12 मंथ्स लगातार जो है वो रह सकती है। बार बार इसे डीजल वीजल भरवाने पोर्ट पे नहीं आना पड़ेगा, ये आइस ब्रेक करता रहेगा। अब यहां पे डिफेंस को तो ताकत मिलेगी ही, साथ ही साथ ट्रेड को भी ताकत मिलेगी क्योंकि मूवमेंट अच्छी रहेगी। खास बात यह है कि ये 3 मीटर तक की, तीन मीटर तक की जो आइस है उसे ब्रेक कर सकता है। जो समुद्र के अंदर आइस जम गई है उसे तीन मीटर तक की आइस को ब्रेक कर सकता है, और तीन मीटर बहुत ज्यादा होता है। एक मीटर करीब का एक आदमी हो, आ, आ, एक मीटर से थोड़ा लंबा, डेढ़ मीटर करीब का एक आदमी होता है, तो तीन मीटर मतलब दो आदमी है कि नहीं, तीन मीटर मतलब दो आदमी, तो दो आदमियों जितना लंबा ये क्या कहते हैं आइस जो है उसे ब्रेक कर सकता है, ठीक है। इतना सा आइस क्यूब हो हम उसे तोड़ें तो उसके लिए भी हमें बड़ा जोर लगाना पड़ता है। चलिए, तो यहां पे क्या बताया जा रहा है, यही सारी चीजें हैं। अब चार नाम यहां पे बताए गए हैं। सबसे पहले तो जो न्यूक्लियर पावर्ड आइस ब्रेकर है इसका नाम है याकूटिया। क्या नाम है? याकूटिया है। और उसके बाद में, उसके बाद में एक बिगर आइस ब्रेकर जो है वो भी बन रहा है, बिगर आइस ब्रेकर उस 2027 तक ये बन जाएगा। इसका नाम है रोसिया। रोसिया ये चार मीटर तक की आइस को ब्रेक कर सकेगा, ये चार मीटर तक की आइस को ब्रेक कर चुक-, कर सकेगा। योकूतिया के बाद में अभी 2026 के लिए, 2026 के लिए, ये 2022 में आ गया, ठीक है। 2026 के लिए ना चुकोटका, कैसे इसको नाम प्रोनाउंस करें, चुकोटका या फिर जो भी है भाई, रशियन किसी को आती हो तो बढ़िया इसका नाम प्रोनाउंस करके बता देना, ठीक है। याकूतिया के बारे में यहां पे बताया गया है, 173 मीटर लंबा है, 33,540 टन का डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। और 2024 तक ये इन सर्विस हो जाएगा। 2022 में अनवील तो हो गया, 2024 तक ये इन सर्विस हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी, और तो कुछ यहां पे खास नहीं। अच्छा, ये आइस ब्रेक करने का एक और फायदा है। क्या फायदा है? आइस ब्रेक हो रही है ना, तो आपको पता होगा, देखिए घाटा तो बहुत है, सी लेवल राइज कर रहा है, सारी चीजें। सबसे ज्यादा मजा आ रहा है किसको? सबसे ज्यादा मजा आ रहा है रशिया को, कि अगर ग्लोबल वार्मिंग हो जाए तो हमारे मजे ही मजे। क्यों? नेचुरल गैस निकालने को मिलेगा, आइस ब्रेक हो जाएगी, जगह खाली हो जाएगी, जाके नेचुरल गैस निकाल लेंगे। तो नेचुरल गैस के एक्सप्लोरेशन में भी ये काम आ जाएगा। किसमें? नेचुरल गैस के एक्सप्लोरेशन में भी, एक्सप्लोरेशन में भी ये काम आ जाएगा, ठीक है। चलिए चलिए सर प्लीज साइड। अच्छा ठीक है, मॉक टेस्ट के आंसर के अवेलेबल हो गई बच्चे। Mahesh ji, sedition and UAPA क्या है? बहुत जल्दी आए बच्चे सत्यम जी, सेडिशन और यूएपीए के लिए रहेंगे 2090 तक। आ, देख लेते हैं हकीक जी। <laughs> अब खुद के मरने की दुआ कौन करेगा, पर 2090 तक थोड़ा मुश्किल है। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया।
आगे चलते हैं, अगला हमारा आर्टिकल क्या, आर्टिकल नहीं क्वेश्चन पे आ गए। फटाफट देखिए क्वेश्चन, हमारे पास टाइम कम है। क्या कह रहा है हमारा पहला question, who was awarded the JCB literary award for 2022? JCB literary award 2022 के लिए किसे मिला है? तो ये मिला है खालिद जावेद को। किसे मिला है? खालिद जावेद को। आंसर अभी आप चाहें तो मत लिखिए क्योंकि मैं फटाफट बता देता हूं। Which state has introduced India's first elephant mortality audit framework? Bharat का पहला एलिफेंट मॉर्टेलिटी ऑडिट फ्रेमवर्क जो है हाथियों की आयु बताने के लिए कौन से स्टेट ने लॉन्च किया है? तो यहां पे ये जो स्टेट है ये है तमिलनाडु। ठीक है, वाइल्ड लाइफ को लेके काफी सचेत रहता है तमिलनाडु। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, Who has been re-elected as the president of Kazakhstan? ये हम लोगों ने पढ़ा था अभी, के जे टोकायोव, कासिम जोमरात टोकायोव। ठीक है, के एस एस वाई एम ऐसे भी आपको लिखा हुआ मिलेगा, ये सही नाम है कासिम जोमरात टोकायोव, ये होगा आपका सही आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, Who was awarded the Peace Prize by the Gandhi Mandela Foundation in November 2022? Star mark कर रहा हूं, गांधी मंडेला फाउंडेशन ने पीस प्राइज किसे दिया है? ये दलाई लामा, जो तिब्बत के रूलर मान लीजिए इन्हें एक तरह से, जो एग्जाइल में तिब्बत की गवर्नमेंट चल रही है उसके हेड है दलाई लामा, बुद्धिस्ट मॉन्क भी है वैसे। किसने लिखी है book the world a family history? ये किसने लिखी है? ये साइमन सेबाग ने लिखी है। किसने लिखी है? साइमन सेबाग ने लिखी है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए अगला हमारा article, when was World Children's Day celebrated? World Children's Day कब मनाया जाता है? अभी रिसेंटली ही गया 20 नवंबर को। कब मनाया जाता है? 20 नवंबर को वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है। India first street circuit car racing has been hosted by, street circuit car racing क्या है? ऐसे ऐसे जो ट्रैक बने होते हैं ना, इसे सर्किट कहा जाता है। तो स्ट्रीट सर्किट कार रेसिंग जो है वो किसने होस्ट किया? हैदराबाद, महाराष्ट्र, न्यू दिल्ली या फिर मध्य प्रदेश ने? तो यहां पे की है हैदराबाद। किसने की है? हैदराबाद ने की है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, which country has invited India's chief election commissioner Rajiv Kumar as an international observer for its upcoming election? International observer के रूप में कौन गया था? हमने डिस्कस किया था, हमने डिस्कस किया था नेपाल में जो इलेक्शन हो रहे हैं, राजीव कुमार जो सीईसी हैं, राजीव कुमार, उन्हें बुलाया गया है ऑब्जर्वर के रूप में। एक लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए, where was the annual show of the Indian Air Force Air Fest 2022 held? Air Fest 2022 इंपॉर्टेंट है। ये कहां पे हुआ? नागपुर में। कहां पे हुआ? नागपुर में। थोड़ा जल्दी जल्दी मुझे करना पड़ा क्योंकि टाइम कम है, आपके अगली क्लास का टाइम हो रहा है। मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में 11 बजे। आज हम लोग करने वाले हैं लास्ट पार्ट अगस्त का। तो अगस्त के लास्ट पार्ट के लिए आप सभी लोग तैयार हो जाइए और जो भी मतलब पानी वानी पीना है सब पी पुआ के आ जाइए। फिर उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं Current Affairs, 50 मिनट का रहेगा, आप लोग साथ में जुड़िए और आंसर भी देना है उसके अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।